हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech चैनल। दोस्तों, एक्सेल की फार्मूला और फंक्शन की इस सीरीज में आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे और फंक्शन का उपयोग करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। थियरी के लिए हेडिंग नोट करेंगे आर। और फंक्शन का उपयोग ऑल आर्गुमेंट्स में से किसी एक आर्गुमेंट के सही होने पर ट्रू तथा सभी आर्गुमेंट के गलत होने पर फॉल्स का मैसेज डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, आर फंक्शन का उपयोग उस समय किया जाता है जब कई कंडीशन हो और उस कंडीशन में एक भी कंडीशन अगर जो सही हो तो उसका आंसर ट्रू मिले और सभी के सभी कंडीशन गलत हो तो फॉल्स का मैसेज डिस्प्ले हो। इसका रूल है, सेल में इक्वल साइन लगाकर ओ आर टाइप करना है, उसके बाद ओपन पैरेंथेसिस लगाना है, उसके बाद लॉजिक वन को आपको टाइप करना है, फिर कामा लगाना है, लॉजिक टू को आपको लगाना है और फिर से कामा लगाना है और लॉजिक थ्री को। ऐसे ही जितने भी आपके पास लॉजिक हों उन सभी लॉजिक को कामा के बाद लगाते जाएं और क्लोज पैरेंथेसिस लगाएं और एंटर की प्रेस करें। लेकिन उससे पहले ध्यान दें कि यहाँ पर लॉजिक वन कंपलसरी है और बाकी उसके बाद से logic two, logic three, logic four जो भी होंगे वो सब ऑप्शनल हैं। अगर जो आपके पास हैं तो उस लॉजिक को लगाएं, अन्यथा रहने दें। इसके आधार पर एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। वैल्यू एक हज़ार पाँच सौ से बड़ा तथा वैल्यू नौ सौ आठ सौ से छोटा है और वैल्यू पाँच सौ छः सौ चार सौ से छोटे हैं, सत्यापित कीजिए। दोस्तों, इसके अंतर्गत हमने दो क्वेश्चन रखा है। पहला क्वेश्चन वैल्यू से स्टार्ट होकर यहाँ तक कंप्लीट होता है और दूसरा इस वैल्यू से स्टार्ट होकर यहाँ तक कंप्लीट होता है। इस एग्जाम्पल के अनुसार मात्र दो ही टेबल तैयार होंगे, लेकिन एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत हमने और फंक्शन का उपयोग कहाँ पर करना है उसके लिए विस्तृत एक टेबल बना के रखा है कि कंपनी में या कहीं पर भी इसका अच्छे से उपयोग कैसे करते हैं। तो चलिए हम सीधे उसे देखते हैं अपने एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत। दोस्तों, अभी हम अपने एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत आ चुके हैं और यहाँ पर देखें, सबसे पहले हमने और फंक्शन के रूल को यहाँ पे रखा हुआ है। दोस्तों, यदि कहीं पर भी किसी भी कंपनी में आप काम कर रहे हैं या कोई भी एक्सेल का डेटा है जिसके अंतर्गत कंडीशन पर हमें काम करना है और उसके अंतर्गत दो कंडीशन हो, तो उस अवस्था में ये हमारा रूल कैसे काम करता है। अगर जो कंडीशन वन ट्रू हो और कंडीशन टू भी ट्रू हो तो आंसर आपको ट्रू ही मिलेगा। यदि कंडीशन वन ट्रू हो और एक कंडीशन फॉल्स भी हो तो भी आपको आंसर ट्रू मिलेगा।
यदि कंडीशन वन फॉल्स हो और कंडीशन टू ट्रू हो तो आपको आंसर ट्रू मिलेगा, और यदि कंडीशन वन फॉल्स हो और कंडीशन टू भी फॉल्स हो तो आपको आंसर फॉल्स मिलेगा। इसका मतलब सिंपल है दोस्तों कि कहीं पर भी अगर जो एक भी कंडीशन अगर जो ट्रू होता है तो उसका आंसर बिल्कुल ही ट्रू मिलेगा, और दोनों ही रूपों में अगर जो कंडीशन फॉल्स होंगे तभी जाकर इसमें फॉल्स का मैसेज डिस्प्ले होगा। चलिए इसके आधार पर एग्जाम्पल नंबर वन को देख लेते हैं। Or function का यह एग्जाम्पल नंबर वन है, जो कि अभी हमने थियरी बेस में जब आपको स्लाइड के माध्यम से दिखाया था उसमें सबसे पहला वाला यही क्वेश्चन था, वैल्यू एक हजार पाँच सौ से बड़ा तथा नौ सौ आठ सौ से छोटा है। तो चलिए अब हम इस लॉजिक एंड वाले सेल के नीचे वाले सेल में चलाकर देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या आने वाला है। तो हमने यहाँ पर इक्वल का साइन लगाया। इक्वल का साइन लगाने के बाद टाइप करना है ओ आर और टाइप की प्रेस करना है। जैसा ऐसा करेंगे तो फंक्शन पूरा हो जाएगा और ओपन पैरेंथेसिस भी आ जाएगा। अब सबसे पहले वाली वैल्यू को हम सेलेक्ट करेंगे और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर जो देखें तो वैल्यू 1500 से बड़ा है तो यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे और उसके बाद दूसरी वाली वैल्यू को हम क्लिक कर देंगे। जैसे हमने इसे क्लिक करा इसका सेल एड्रेस यहाँ पर आ चुका है। अब हम यहाँ पर कॉमा लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर लॉजिकल वन कंप्लीट हो जाता है। अब यदि आपके पास दूसरा भी लॉजिक है तो उसके लिए अब आपको यहाँ पर लगाना होगा। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसमें आगे कह रहा है तथा 900 800 से छोटा है, तो सबसे पहले हम 900 वैल्यू वाले सेल को सेलेक्ट करेंगे। छोटा है तो यहाँ पे लेस देन का साइन लगाएंगे और हमारी जो 800 टाइप की गई थी वैल्यू वो बी तेरह में टाइप की गई थी, तो यहाँ पर हम बी तेरह को टाइप कर लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर इसे सेलेक्ट नहीं कर सकते। यहाँ का हमारा डेटा इस सेल पर भी ओवरलैप हो रहा है तो इसलिए हम यहाँ पर उस सेल का पूरा का पूरा नाम टाइप कर लेंगे। टाइप करने के बाद शिफ्ट के साथ जीरो की प्रेस करेंगे और रिजल्ट देखने के लिए एंटर की प्रेस करेंगे। हमने अपने फंक्शन को पूरी तरह टाइप कर लिया है। अब एंटर की प्रेस करते हैं। जैसे ही हमने एंटर की प्रेस करा देखिए आंसर मिल गया ट्रू, क्योंकि यहाँ पर पहले ही क्वेश्चन में बताया गया था वैल्यू 1500 से बड़ा है, एकदम बड़ा है, तो इसलिए यहाँ पर आंसर ट्रू ही होना चाहिए। लेकिन उसके बाद दूसरा लॉजिक था हमारा कि 900 800 से छोटा है, क्योंकि यह तो गलत है, 900 800 से बड़ा है, लेकिन फिर भी रिजल्ट हमें मिल रहा है ट्रू, इसलिए क्योंकि or function यह कहता है कि दो तर्क में अगर जो एक तर्क सही है तो आंसर आपको बिल्कुल सही मिलेगा। चलिए इसी पर अब एग्जाम्पल नंबर टू को देख लेते हैं। दोस्तों अभी हम or function के एग्जाम्पल नंबर टू को देख रहे हैं। यहाँ पर देखें तो अलग अलग सेल में वैल्यू 500, 600 और 400 यहाँ पर टाइप किया गया है। अब अगर हम क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन कह रहा है कि वैल्यू 500 और 600 400 से छोटे हैं।
तो यहाँ पर सिंपल देख लीजिए दोस्तों, ये दोनों छोटे हैं ही नहीं, दोनों के दोनों यहाँ पर ये लॉजिक गलत है। तो यहाँ पे मैसेज आपको निश्चित है कि फॉल्स का ही डिस्प्ले होगा। चलिए देखते हैं, जिस सेल में हमें ये फॉल्स का मैसेज या ट्रू का मैसेज चाहिए उस सेल को सिलेक्ट करेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे और टाइप करेंगे ओ आर, टाइप की प्रेस करेंगे फंक्शन पूरा करने और ओपन पैरेंथेसिस को लाने के लिए। अब सबसे पहले हमको वैल्यू सेलेक्ट करनी है ये वाली, क्योंकि इसी से हमको कंपैरिजन करना है। तो हमने 500 वाले वैल्यू को सेलेक्ट करा जिसका सेल एड्रेस यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो 500 छोटा है किससे, 400 से। तो यहाँ पर हम लेस देन का साइन लगाएंगे और इस सेल एड्रेस को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कॉमा लगाएंगे। अब लॉजिकल टू चाहिए तो लॉजिकल टू में पहले उस वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे जिसका हमें तुलना करना है। तो हमने 600 वाले सेल को क्लिक करा, लेस देन लगाया क्योंकि यह भी वैल्यू इस वैल्यू से छोटा है जो कि B21 में टाइप किया गया है और आपको दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि यहाँ से फंक्शन दूसरे वाले सेल में भी ओवरलैप हो रहा है। तो हमें इस सेल एड्रेस को यहाँ पर टाइप करना होगा। तो हमने टाइप करा B21। टाइप करने के बाद से शिफ्ट के साथ जीरो की प्रेस करेंगे क्लोज पैरेंथेसिस के लिए और एंटर की प्रेस करेंगे। आंसर आपको मिल रहा है फॉल्स। क्यों फॉल्स आ रहा है? क्योंकि 500 400 से छोटा नहीं है और 600 भी 400 से छोटा नहीं है, इसलिए दोनों के दोनों यहाँ पे लॉजिकल फॉल्स हैं। तो यहाँ पर आपको फॉल्स का मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। ये तो था दोस्तों बहुत ही नॉर्मल सिंपल एग्जांपल और फंक्शन का कि और फंक्शन की मदद से हम ट्रू और फॉल्स का मैसेज कैसे डिस्प्ले कर सकते हैं कई आर्गुमेंट या कई कंडीशन के अंतर्गत। अब हम और फंक्शन का उपयोग कंपनी में या किसी अनदर डेटा पे कैसे इसका उपयोग करते हैं वो देख लेते हैं। दोस्तों अभी हम और फंक्शन के एग्जाम्पल नंबर थ्री पर हैं, जिसके नीचे देखें हमने इस टेबल का नाम दिया है डिस्काउंट एलिजिबल टेबल। मीन्स दोस्तों कि किसी कंपनी या किसी शॉप पर कुछ कस्टमर के द्वारा खरीदारी किया गया है जिसका टोटल बिल अमाउंट यहाँ पर आपको नजर आ रहा है और साथ ही साथ उन्होंने कितना कितना प्रोडक्ट खरीदा है वो भी यहाँ पर नजर आ रहा है। खासकर इसका उपयोग मॉल में या उस जगह पर इसका उपयोग किया जाता है जहाँ पर प्रोडक्ट के साथ डिस्काउंट में सेल करती है। अब यहाँ पर देखेंगे तो इसमें क्वेश्चन यह कह रहा है कोई भी कस्टमर कम से कम दस हजार रुपए की खरीदारी किया हो या कम से कम थ्री प्रोडक्ट को खरीदा हो। अगर जो दस हजार का उसका बिल अमाउंट बन रहा है या कम से कम तीन प्रोडक्ट को खरीदा है तो उसके टोटल बिल अमाउंट पर 25% का डिस्काउंट दिया जाएगा। अभी हम डिस्काउंट दे नहीं रहे हैं, अभी हम सिर्फ यह समझेंगे कि यदि ऐसा होता है तो हम कैसे पता करेंगे कि यह व्यक्ति एलिजिबल है कि नहीं है। तो उसके लिए दोस्तों देखें हमने यहाँ पर एक कॉलम बना के रखा है डिस्काउंट एलिजिबल यस अथवा नो। तो इसके नीचे वाले सेल को हम सेलेक्ट करेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे ओ आर, टाइप की प्रेस करेंगे फंक्शन पूरा करने और ओपन पैरेंथेसिस को लाने के लिए। टोटल बिल अमाउंट से पहले वाले सेल को सेलेक्ट करेंगे, ग्रेटर देन लगाएँगे और इक्वल का साइन लगाएँगे और यहाँ पर टाइप करेंगे दस हज़ार। क्योंकि क्वेश्चन है दस हज़ार का ही, अब सबसे पहले इसको समझ लेते हैं। सबसे पहले हमने इक्वल का साइन लगाया, ओ आर टाइप करा function, ओपन पैरेंथेसिस लगाया। इस सेल की वैल्यू यदि बड़ी हो या बराबर हो दस हज़ार के, कामा लगाएँगे, प्रोडक्ट वाले वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे, ग्रेटर देन लगाएँगे, इक्वल साइन लगाएँगे और थ्री टाइप कर देंगे। प्रोडक्ट के अंतर्गत कोई भी एक सेल सेलेक्ट करेंगे जिसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ग्रेटर देन हो या बराबर हो थ्री के, और क्लोज पैरेंथेसिस यहाँ पर लगा देंगे और एंटर की प्रेस करेंगे। अब हमने फाइनली अपना function टाइप कर दिया है, एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे रिजल्ट यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है ट्रू। आखिर ट्रू क्यों? क्योंकि पहली वाली वैल्यू जो कि कहा था कि अगर जो दस हजार हो तो यह एलिजिबल होगा, यदि दस हजार नहीं हो तो कम से कम उसने तीन प्रोडक्ट खरीदा हो। तो फिलहाल देखें तो अमाउंट इसकी पहले ही टोटल बिल की दस हजार है, तो यहीं पर यह एलिजिबल है। अब प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फिर भी प्रोडक्ट की आप बात कर लें तो देखिए प्रोडक्ट टू है, तो यहाँ पे फॉल्स मैसेज एक डिस्प्ले हो रहा है, तो फॉल्स फॉल्स नहीं माना जाएगा क्योंकि आर में एक कोई भी ट्रू हो तो ट्रू ही माना जाएगा। अब इसी फार्मूले को सब में कॉपी पेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे फिल हैंडल बटन पर डबल क्लिक करेंगे और ऑटोमेटिक फार्मूला कॉपी पेस्ट हो जाएगा। दूसरे वाले में देख लें तो दोनों आर्गुमेंट सही है, बीस हजार यानी कि दस हजार से अधिक है और यह तीन के बराबर है, इसलिए यहाँ पे ट्रू। और तीसरे वाले में हम देखते हैं तो देखिए यहाँ पे सात सौ जो कि दस हजार से कम है, पहली वैल्यू फॉल्स हो गई और दूसरी प्रोडक्ट में भी एक है, इसलिए यहाँ पर फॉल्स का मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। अगले वाले में देखें एक हजार दो सौ जो कि दस हजार से कम है, इसलिए यहाँ पर फॉल्स होगा, लेकिन प्रोडक्ट में देखें तो थ्री से अधिक है, तो यहाँ पे मैसेज हो रहा है ट्रू डिस्प्ले, क्योंकि एक आर्गुमेंट यहाँ पर सही मिल रही है। अब नीचे आए तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दोनों आर्गुमेंट ट्रू है, इसलिए ट्रू, और यहाँ पर एक आर्गुमेंट ट्रू मिल रहा है क्योंकि तीन से अधिक है छह, तो यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है ट्रू। अब दोस्तों यदि यह बंदा एलिजिबल है तो इसे डिस्काउंट हमें कैसे देना है, तो चलिए अब हम इसे डिस्काउंट देकर देखते हैं कि डिस्काउंट कैसे देना है। डिस्काउंट देने के लिए ये function का उपयोग करना होगा और जो function या फार्मूला इसके अंदर हमने टाइप करा था उसी को कॉपी पेस्ट करके थोड़ा सा बढ़ा देना है। चलिए देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले उस सेल को डबल क्लिक करके हम एडिट कर देंगे जिसमें सबसे पहले हमने function चलाया था। तो हमने function यहाँ पर चलाया था, हमने इसे डबल क्लिक करा और इस सभी आर्गुमेंट और function को सिलेक्ट करके हमने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद दोस्तों दूसरे वाले सेल में हमने डबल क्लिक करा, कंट्रोल वी की प्रेस करा पेस्ट करने के लिए। अब शुरू में आकर इक्वल साइन के बाद इफ और ओपन पैरेंथेसिस लगा देंगे।
अब हमने यहाँ पर आप टाइप कर लिया है, ध्यान दीजिए equal if open parenthesis O R open parenthesis, अब बाकी सारा वही मैटर हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। यहाँ पर कामा लगाएंगे और कामा लगाने के बाद से उस टोटल सेल को सेलेक्ट करेंगे जिस पर कि हमें डिस्काउंट देना है। तो हमने इस सेल को सेलेक्ट करा, एस्ट्रिक साइन लगाएंगे और इस पर 25% का हमको डिस्काउंट देना है तो 25% टाइप कर लेंगे। उसके बाद कामा लगाएंगे और डबल कोटेशन में हम मैसेज टाइप करेंगे। यदि वह दोनों ही आर्गुमेंट में सही नहीं पाया जाता है तो उसको हम नो डिस्काउंट देंगे। तो यहाँ पर टाइप कर लेंगे no discount, double quote close, close parenthesis. एक बार और देख लीजिए दोस्तों, हमने सिर्फ इसमें लॉजिक वन और लॉजिक टू को बढ़ाया है जो कि इफ फंक्शन का है, और उसके अंदर लॉजिक टेस्ट वन को हमने यहाँ पर रखा है इफ के लिए। आर तो इसके अंदर चल रहा है, या ये आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कोई इशू नहीं है, हमने अभी बताया आपको कॉपी पेस्ट करके वो आपको समझ में आया होगा, इतना ही इसमें बढ़ा देना है। फाइनली टाइप करने के बाद एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे ही एंटर की प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पे रिजल्ट डिस्प्ले हो रहा है 2500। यह एलिजिबल है और इसे 2500 रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। अब इसे कॉपी पेस्ट करने के लिए फिल हैंडल बटन पर डबल क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिक फार्मूला या फंक्शन नीचे की तरफ कॉपी हो जाएगा। आप देखेंगे जिसका फॉल्स का मैसेज है उसे डिस्काउंट नहीं मिल रहा। अगर जो इसकी वैल्यू को बढ़ा दी जाए तो क्या मिलेगा, तो चलिए हम इसे कर दे रहे हैं पच्चीस हजार। टाइप की प्रेस करते हैं, देखिए इसे मिल रहा है छः हजार दो सौ पचास रुपये का डिस्काउंट, क्योंकि इसकी वैल्यू यहाँ पर पच्चीस हजार हो रही है। चलिए हम कंट्रोल जेड कर देते हैं पुरानी अवस्था में। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से यह चेक कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति एलिजिबल है डिस्काउंट के कि नहीं, और यदि है तो उसे डिस्काउंट कैसे देना है। चलिए और फंक्शन का एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। दोस्तों आर फंक्शन का यह एग्जाम्पल नंबर फोर है। किसी कंपनी में आप काम कर रहे हैं या किसी ने डेटाबेस दिया है कमीशन टेबल का, जिसमें कुछ सेल्समैन है जिन्होंने मार्केट में डोर टू डोर या शॉप टू शॉप जाकर मोबाइल कवर, स्क्रीन गार्ड और चार्जर बेचा हुआ है, तो उन्हें कमीशन कैसे देना है। जैसे कंपनी के अकॉर्डिंग अगर जो आप एक मोबाइल कवर, एक स्क्रीन गार्ड और एक चार्जर बेचते हैं तो कंपनी आपको दो परसेंट या चार परसेंट कमीशन देती है। यदि इन तीनों में से कोई आप एक आर्गुमेंट गलत भी कर देते हैं, मीन्स कि सिर्फ मोबाइल कवर बेचा, स्क्रीन गार्ड बेचा और चार्जर नहीं बेचा, तो भी आपको दो परसेंट का कमीशन मिलेगा। क्योंकि आर फंक्शन को हमने शुरू में ही बता दिया था कि इसमें एक भी आर्गुमेंट सही होगा तो आंसर बिल्कुल ही करेक्ट आएगा। चलिए इसे कैसे चलाना है देख लेते हैं। उस सेल को सिलेक्ट करिए जिसमें आपको इसे रन करना है। उसके बाद इक्वल का साइन लगाइए, टाइप कीजिए ओ आर, टाइप की प्रेस करिए। सबसे पहले उस सेल को सेलेक्ट करिए जिसके अकॉर्डिंग आपको पहला आर्गुमेंट चलाना है। तो हमने मोबाइल कवर के नीचे वाले सेल को हमने सेलेक्ट करा, ग्रेटर देन इक्वल वन। यदि यह सेल बराबर हो या बड़ा हो एक के तो कामा लगाएंगे।
दूसरे सेल को सेलेक्ट करेंगे ग्रेटर देन इक्वल वन, यदि यह सेल बराबर होगा या ग्रेटर देन होगा वन का, कामा लगाएँगे। दूसरे सेल को सेलेक्ट करेंगे ग्रेटर देन इक्वल, यदि यह सेल बड़ा हो या बराबर हो तो वन और क्लोज पैरेंथेसिस यहाँ लगाकर एंटर की प्रेस करेंगे। अगर जो तीनों ही आर्गुमेंट सही होंगे तो यहाँ पे ट्रू का मैसेज आएगा, और तीनों ही नहीं, इन तीनों में से कोई भी एक आर्गुमेंट सही होगा तो यहाँ पे आंसर ट्रू ही आएगा। चलिए हमने यहाँ पर तीनों के लिए लॉजिक दे दिया और एंटर की प्रेस करा, देखिए आंसर मिल रहा है ट्रू, क्योंकि तीनों ही आर्गुमेंट यहाँ पर सही है। अब इस सेल को सिलेक्ट करके यहाँ पर फिल हैंडल बटन को डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि ऑटोमेटिक फार्मूला कॉपी पेस्ट हो गया है। अब देखेंगे दूसरे वाले में भी ट्रू आ रहा है क्योंकि यहाँ पे दो आर्गुमेंट सही हो रहा है। तीसरे वाले में देखेंगे तो यहाँ पर भी दो आर्गुमेंट सही है, एक आर्गुमेंट गलत है। चौथे वाले में देखते हैं तो सोहन ने एक भी मोबाइल कवर नहीं बेचा, एक भी स्क्रीन गार्ड नहीं बेचा, एक भी चार्जर नहीं बेचा, इसलिए यहाँ पर फॉल्स का मैसेज आ रहा है। संदेश ने दो मोबाइल कवर, एक स्क्रीन गार्ड और एक चार्जर बेचा, इसलिए ट्रू, यानी कि इन सबके कंडीशन एक या दो के हैं, इसलिए यहाँ पे ट्रू के मैसेज आ रहे हैं। अगर जो पहले वाले को ही अगर जो हम जीरो करके देखें तो क्या आंसर इसका फॉल्स आएगा? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल फॉल्स आएगा। देखिए इसने एक भी मोबाइल कवर या स्क्रीन गार्ड या चार्जर नहीं बेचा है, इसलिए यहाँ पर फॉल्स आ रहा है। चलिए हम वन करके देखते हैं। हमने वन टाइप करा, बिल्कुल ट्रू, क्योंकि एक भी कंडीशन or function में सही हुआ तो मैसेज ट्रू का ही आएगा। दूसरे को कर देते हैं सही और तीसरे को भी कर देते हैं सही। अब दोस्तों आपने यह सीख लिया कि or function की मदद से ट्रू और फॉल्स का मैसेज हम कैसे डिस्प्ले कर सकते हैं अगर जो वह आर्गुमेंट सही हो या फॉल्स हो तब। अब दोस्तों हमें यह समझना है कि अगर जो इन्हें हमें कमीशन देना होगा तो हम कैसे देंगे। तो अभी दोस्तों अभी हमने आपको दिखाया था डिस्काउंट देने का तरीका, बिल्कुल वही वाला है। सबसे पहले तो आप इसे कॉपी कर लीजिए जो अभी अभी आपने फंक्शन चलाया है, और जिस सेल में आपको चलाना है उसे सिलेक्ट करके कंट्रोल we कर दीजिए, उसमें डेटा पेस्ट हो जाएगा। अब उसे डबल क्लिक करके एडिट कीजिए। उसके पहले जो कि फंक्शन are है या इक्वल के बाद इफ टाइप कीजिए, ओपन पैरेंथेसिस लगाइए और कर्सर को बिल्कुल अंत में ले जाइए। अंत में ले जाने के बाद कॉमा लगाइए और आप कितना कमीशन देना चाहते हैं तो मान लेते हैं हम एक हज़ार, कॉमा लगाइए और डबल कोटेशन में टाइप कीजिए अगर जो वैल्यू ट्रू नहीं हुई तो आप क्या बताना चाहते हैं वह मैसेज। तो हमने टाइप करा वर्क हार्ड। आप जो चाहें यहाँ पर वैल्यू टाइप कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वर्क हार्ड ही आप यहाँ पर टाइप करें, आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। फाइनली इतना टाइप करने के बाद एंटर की प्रेस करना है। तो देखिए वैल्यू ट्रू है, इसलिए एक हज़ार का इसको कमीशन मिल रहा है। अब इसे हम फिल डाउन करते हैं तो फिल हैंडल बटन को डबल क्लिक करें, देखें नीचे की तरफ तो जिनका जिनका वैल्यू ट्रू है उनको एक एक हज़ार का यहाँ पे कमीशन मिल रहा है और जिसका फॉल्स मैसेज है उसको वर्क हार्ड का मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा or function का उपयोग करना।
आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम रोज ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों यदि आपको हमारे द्वारा बनाए गए एक्सेल के सभी वीडियो की फाइल तथा इसके वीडियो की लिंक और इसकी पीडीएफ भी आप चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक रखा है, जाइए उसे चेक कीजिए, वहां पर सारी प्रक्रिया हमने समझा कर रखी हुई है। मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो में new tips and new trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।